नमस्कार दोस्तों, मैं Milind Walawalkar, development officer and SBA from MDO two, आप सभी लोगों का आज के इस नए वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारे बहुत सारे एडवाइज़र की कुछ एक कॉमन परेशानियां होती है, जैसे मैं प्रोस्पेक्टिंग कैसे करूं, या तो प्रोस्पेक्ट को अप्रोच कैसे करूं, अगर अप्रोच करूं तो कहां से शुरुआत करूं। कुछ लोग कहते हैं कि मेरे पास बहुत सारी पॉलिसीज़ है, तो कुछ लोग कहते हैं कि मैं इंश्योरेंस में बिलीव नहीं करता, और कुछ लोग कहते हैं मुझे इंश्योरेंस की ज़रूरत ही नहीं है। दोस्तों, ऐसी कई सारी परेशानियों का सामना सिर्फ उन एडवाइज़र्स को करना पड़ता है जो घर से बाहर निकलते हैं और मार्केट में किसी ना किसी प्रोस्पेक्ट को मिलने की कोशिश करते हैं, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। और ये सारे एडवाइज़र्स, इन्हें हम एक्टिव एडवाइज़र्स कहते हैं। मगर कुछ एडवाइज़र्स ऐसे हैं जिन्हें इनमें से कोई भी परेशानियां नहीं आती, क्योंकि ये लोग कभी घर के बाहर निकलते ही नहीं, किसी को मिलते ही नहीं और किसी से भी इंश्योरेंस की बात करते ही नहीं। इन सभी लोगों को हम सीक्रेट एडवाइज़र्स कहते हैं। इन्हें एक डर सा लगा रहता है कि अगर मैं किसी से इंश्योरेंस की बात करूं और उसने अगर ना कह दिया तो मेरा सबसे बड़ा अपमान हो जाएगा। तो ऐसे सीक्रेट एजेंट्स कभी भी सक्सेस नहीं पा सकते। दोस्तों, ऐसे सीक्रेट एडवाइजर्स को मैं फिर एक बार याद दिलाना चाहता हूं कि हर बिजनेस में प्रॉफिट या लॉस, ये दोनों में से एक चीज़ होती है। मगर LIC adviser, LIC agency एक ऐसा बिजनेस है जिसमें लॉस की कोई गुंजाइश ही नहीं। अगर होगा तो सिर्फ प्रॉफिट होगा और सबसे बड़ा प्रॉफिट हमारे प्रॉस्पेक्ट का होता है, और इसीलिए ये बिजनेस करने योग्य है। आइए आज इनकी परेशानियां दूर करने की कोशिश करते हैं। देखते रहिए हमारा आज का वीडियो, जिसका टॉपिक है वर्किंग कैपिटल मेथड। जिस किसी प्रोस्पेक्ट के पास पहुंचने के बाद अगर वो प्रोस्पेक्ट आपको ऊपर बताई हुई कुछ परेशानियां अगर बता रहा है तो उससे बस इतना कहो, भाई साहब आइए एक सिंपल सा हिसाब करते हैं। ये जो मेरे हाथ में वर्किंग कैपिटल की शीट है, इसमें कुछ अंक भरने की कोशिश कीजिए। इस वर्किंग कैपिटल की छोटी सी जो शीट है ये उसके सामने बढ़ाकर उसे इसमें अंक भरने के लिए मदद कीजिए। सबसे पहले उसको पूछिए कि आपके फैमिली को monthly expenses, grocery, clothes, school fees, इसके लिए आपको कितना पैसा लगता है।
फॉर एग्जाम्पल, अगर वो लिखेगा पंद्रह हज़ार रुपये हर महीने, उसके बाद में सैलरीज टू मेड, मतलब अपने घर घर में जो काम वाली बाई आती है उसका पगार, आपका रेंट अगर फ्लैट होगा तो उसका मेंटेनेंस, बिजली का बिल, पानी का बिल, टेलीफोन और मोबाइल का बिल, इसका टोटल मिला के अंदाज़ा कितना खर्चा होगा। अगर वो लिखता है सात हज़ार रुपये। फिर उसे पूछिए अगर कोई भी लोन आपने लिया है, हाउसिंग लोन, कार लोन या पर्सनल लोन, तो उसका कोई मंथली ईएमआई होगा। फॉर एग्जांपल पाँच हज़ार रुपये अगर वो लिखता है। अब उसे पूछिए कि आपको property tax, road tax, petrol diesel माने फ्यूल या तो कन्वेंस, जाने आने का प्रवास खर्च हर महीने का कितना होता है। अंदाजन वो लिखेगा तीन हज़ार रुपये। अब इसकी टोटल कीजिए, टोटल मंथली एक्सपेंसेस बन गए तीस हज़ार रुपये। अब उसे कहिए कि ये तीस हज़ार जो मंथली एक्सपेंसेस है इसमें से सिर्फ फिफ्टी परसेंट एक्सपेंसेस का हम फिलहाल विचार करेंगे, तो फिफ्टी परसेंट बनता है पंद्रह हज़ार रुपये। अब ये पंद्रह हज़ार रुपये अगर आपको हर महीने लगातार आने चाहिए तो ऐसा कितना पैसा आपको बैंक में या तो पोस्ट ऑफिस में या तो एलआईसी में रखना होगा जो कि छः टक्का इंटरेस्ट पे आपको हर महीने पंद्रह हज़ार रुपये दे। तो इसका सीधा और सिंपल उत्तर है तीस लाख रुपए। अब ये तीस लाख की टोटल अगर पूंजी आप कहीं पे भी रखो तो छः टक्का आपको एक लाख अस्सी हज़ार रुपये देगा, माने कि मंथली पंद्रह हज़ार रुपया अपने फैमिली को मिल सकता है। अब उसे पूछिए कि आज तक की आपकी जमा पूंजी कैश कितनी होगी आपके पास। जैसे कि इंश्योरेंस का पैसा तुरंत आएगा, बैंक में जो जमा किया वो निकाल सकते हैं, पोस्ट ऑफिस, प्रोविडेंट फंड या तो पीपीएफ, इसमें जमा सारी रकम जो होती है ये कैश होती है। तो ये करीबन कितनी आपने जमा की होगी आज तक। अगर उसने टोटल अमाउंट जोड़ के बारह लाख रुपए लिख दी तो अब उसे पूछिए कि तीस लाख में से ये बारह लाख की तो आपने पूंजी जमा की है, मगर बाकी रहे हुए अठारह लाख रुपए पूंजी का प्रोविजन का क्या। अब उसे आपने ये जो प्रश्न पूछा है कि भाई साहब इस 18 लाख का आपके पास क्या समाधान है और इसे किस तरह पूरा करोगे, इसमें बहुत बड़ी अहमियत है, बहुत बड़ा सीरियसनेस है जो उसे सोचने के लिए मजबूर कर देगी। अगर कल भी हम ना रहे तो ये 18 लाख एक फैमिली के लिए शॉर्टफॉल है। कल तक की ताज़ा खबर के अनुसार अमरनाथ यात्रा पे गए, गए हुए लोगों में आज तक 50 लोगों की मौत हो चुकी है, जिसमें से 16 लोग बाढ़ में बह गए या तो ज़मीन के नीचे दबोचे गए।
ये सारे लोग अमरनाथ जा रहे थे भगवान का दर्शन करने के लिए, मगर इन्होंने शायद सोचा भी नहीं होगा कि वापस लौटकर ये अपने परिवार का दर्शन कर पाएंगे या नहीं। 18 लाख जमा करने के लिए शायद उन्हें सालों लग सकते थे, मगर अगर उन्होंने 18 लाख का बीमा लिया होता तो आज उनके ना रहने पर भी उनके परिवार को 18 लाख रुपया बीमे का और 12 लाख रुपए जो उन्होंने जमा पूंजी करके रखी है, ऐसे मिला के 30 लाख रुपए उनके परिवार के पास होता, जिसके ऊपर छः टक्का इंटरेस्ट के हिसाब से भी पंद्रह हजार रुपया हर महीना उनके फैमिली को मिल सकता था। यह ताकत सिर्फ और सिर्फ एलआईसी पॉलिसी में है, जो कि परिवार के एक सदस्य के मृत्यु के बावजूद उसके पूरे परिवार को जिंदा रहने के लिए मदद करता है और किसी दूसरे इन्वेस्टमेंट या सेविंग में ये ताकत नहीं। अगर प्रॉस्पेक्ट ने आपको सीरियसली सुना है तो वो ये चीज़ ज़रूर पूछेगा कि फिर आपने सिर्फ पचास टक्का क्यों लिया। अब उसे बताने की ज़रूरत है कि भाई साहब, जब भी मैं आपसे इंश्योरेंस की बात करता था तब आप कई सारे कारण देते थे, मगर इस WORKING CAPITAL SHEET ने आपको ये बता दिया कि आपके पास तो पचास टक्के की भी पूरी प्रोविज़न नहीं है। अब उसे बताइए कि अब आपने पूछ ही लिया है तो हंड्रेड परसेंट का प्रोविज़न लेके भी एक बार ये कैलकुलेशन देख लेते हैं। आपका टोटल मंथली एक्सपेंसेस, घर का खर्चा हमने देखा तीस हज़ार रुपया हर महीने। अगर ये मैं पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट ले लूँ तीस हज़ार, तो आपको साठ लाख का प्रोविज़न चाहिए, जिससे कि छः टक्का इंटरेस्ट पे आपके घर वालों को तीस हज़ार रुपया हर महीना मिलता रहे। मगर ये साठ लाख में आपने सिर्फ प्रोविज़न किया हुआ है बारह लाख का। इसका मतलब है कि आपको और एक्चुअल अड़तालीस लाख रुपए की प्रोविज़न करने की ज़रूरत है। मगर अगर आप ये एक्चुअल ज़रूरत पूरी नहीं कर सकते तो भैया कम से कम पचास टक्का माने कि अठारह लाख की तो प्रोविज़न करो। दोस्तों, यहाँ पर आपका सेल ओपन हो जाता है और यहाँ पे वो आपसे ज़रूर जानना चाहेगा कि ये जो डेफिसिट है, ये जो गैप है, इसे हम किस तरह से पूरा कर सकते हैं और उसकी क्या योजनाएं आपके पास है। अब एक एडवाइज़र के नाते आपका काम इतना ही बचता है कि उसकी सेविंग कैपेसिटी, उसकी फैमिली की ज़रूरतें देखकर उसे आप एक, दो या तीन ऑप्शंस बता सकते हैं। दोस्तों, अगर हर एडवाइज़र इस वर्किंग कैपिटल का अगर 20-25 पर्चे अपने बैग में रखे और रोज़ाना एवरेज कम से कम एक आदमी से इस वर्किंग कैपिटल के ऊपर बात करें, उसे समझाने की कोशिश करें, तो पूरे महीने में आप, आपके पास कम से कम 20-25 लोगों का वर्किंग कैपिटल जमा हो सकता है। और यही 20-25 लोग आपको कम से कम 6 से 8 पॉलिसी हर महीना दे सकते हैं। बस इस पर्चे को फ़ोन के ज़रिए या व्हाट्सएप के ज़रिए वर्किंग करने की कोशिश ना करें। हमें घर के बाहर निकलना ज़रूरी है, घर के बाहर जाके प्रॉस्पेक्ट से मिलना ज़रूरी है, क्योंकि हमारा बिजनेस जो है ये रिलेशंस और इमोशंस का बिजनेस है, जो कि सोशल मीडिया से नहीं किया जा सकता। बस इस वर्किंग कैपिटल की 20-25 पर्चियां बनाकर अपने बैग में रखकर निकल पड़ी है। कामयाबी आपके कदम चूमेगी। इसी शुभकामनाओं के साथ आज का वीडियो यहाँ पे समाप्त करता हूँ। धन्यवाद, इजाज़त दीजिए।